आपको स्वागत है आज हमारे साथ में है मोहन कुमार जी बाका बिहार से कान की तकलिफ की चलते आपका पूर्व में ओपरेशन वग और अपरेशन के बाद में पून है स्थिती वैसे ही है यह अनेत्र कहीं हुआ था कन्वेंशनल मेथड से और हम इनके जैसे के सिटी स्केन क को देख सकते हैं प्ली शोदा मॉनिटर तीम द्वारा पूर्ण विश्लेशन किया गया है सिटी स्केन में एक्स्टेंसिव डिजीज दिखाई दे रिये और हम देख सकते हैं यहां पे और इन ओल फिंस दिर इस स्क्लेरों से सफ मैस्ट्राइड एर सेल्स सो आब हम देखना जाएंगे अंडोस्कोपी के लिए शोदा मॉनिटर और यहां हम देखते हैं यह पोस्ट औरिकलर अप्रोस से पहले पूर में कहा हुआ था ऑपरेशन यह बागलपूर में वहा था तो ऑपरेशन से पूर आपको क्या तकलीफ रहती थी अपरेशन होगा था उससे पहले भी मुखे समष्जा थी और सुना ही कैसा देता था भात कम देता था हम यहां देख सकते हैं इनके ओर्डिम्तल मैं हो आप इसाफ आप आजहिए आप भाई आजाए आप भी देख सकते हैं हमकी डिजीस को देख लेते हैं यह कान का दुरबीन से हम अध्यन कर रहे हैं यह दिखेंगे से अलों प्लीज बाट पड़ जाए यह इदिख रहे हैं कान पुरा चमक रहा है अंदर यह पूरा बड़ा च्छेद है ठीक है ओके ठीक नाक बन तो नहीं रहता है आपका कभी कभी रहता है कभी कभी रहता है Okay So Everything is ready Team is in action So We'll do appropriate management for his condition And he will be benefited Maximum Team दोरा भरसक पुरियास किया जाएगा आपको जो भी maximum benefit दे सकते हैं वो दिया जाएगा अशोक बेस्ट हल्थकेर केड़ी में विशाथ सकेंगे भद बहुत देनेवाद जैहिंद नमस्कार जैहिंद अशोक बेस्ट हल्थकेर में आपको स्वागत है आज हमारे साथ में हैं मोहन कुमार जी बागा बिहार से ऑपरेशन से पूरू और हम जानना चाहेंगे सबसे पहले मोहन कुमार जी अपने गाउं और जिले का संशिप्त परिचे दीजिए वर्णन दीजिए सर मेरा गाउं पढ़ता है गाडबरन और जी जीले बागा जीला होता है बिहार जी और यही कहना चाहता है मैं वहां से आया यूटूब देखका है थोड़ा भाई लोग भी सपोर्ट किया कि हाँ डाक्टर अच्छा है जी जोड से बुलिएगा यूटूब के माधियम साया भाई लोग को पता किया ड्रैवरी करता है दिल्ली में जी तो उसने लोग बोला कि यहाँ जेपूर में डाक्टर हो है कान से संबंदित आपको क्या तकलीफ रहती थी कान म Müरे पहले पच्छम में बाह रहता तो मैं अप्र आप्रेसन करता बार Favor में जी तो पहले तो आतमी जदा ओंस भिंदता वोला ठीक हो जाई जी तो उसने चीरा व ब two 5 शे मान्हीन के बाद بदाई श्टाट हो गया फिर जी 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 उसके दिवड़ी भात्開 तो पूरू में छे महीने पूरू आपका चीरे वाला ओपरेशन हुआ कौन सा कहां दिखासते हैं आप अच्छा कि एक्स्टर्नल एप्रोव्ट से आपका यह ओपरेशन पहले हुआ ठीक है और वापस से कान बहना शुरू हो गया और ठीक है ठीक है अब आपका ओपरेशन के लिए जाएगा टीम तयार है और सबसे पहले संविदना अरणिया सुनने के प्रकरिया होगी सत्पस्चाद हम आगे बढ़ेंगे अशुक बेस्ट हेल्थकर के टीम में विश्राश चेकने के लिए पहुत बहुत दन्यवाद जैहिंद यहां हम देख सकते हैं मद्यकंड के अस्थियों के नव निर्माण के लिए औसिकुलर रिकंस्ट्रक्शन के लिए सिलिकॉन प्रॉस्थेसिस का उप्योग किया जाएगा प्रॉस्थेसिकुलर रिकंस्ट्रक्शन प्रॉस्थेसिस माइक्रॉन साइस का है कान के मद्यकंड के जो हड्यां मेलेस इंकस नेक्रोस हो गई है गल गई है उनकी जिगह इसको प्लेस के जाएगा वांडरफूल मोहन कुमार जी आपका मद्यकंड के अस्थियों का नव निर्माण हो गया है और आपको सुनाई में भी लाब मिला होगा आपको कैसा लग रहा है ठीक है अब मैं आपको देखना चाहूंगा आपके इस कान के सुनाई आपरेशन से पूर यानि ऑपरेशन से पहले कितनी थी अगर जीरो से सो के बीच में उसको कोई अंक देना चाहे तो ऑपरेशन से पहले सुनने की कैपसिटी कैसे थी पहले तो 10-15 परसंट था और ऑपरेशन के बाद अब मैं जब जांच रहा हूं तो इस समय कितनी है अभी आमने आकड़ा में मिला है ठीक है आप अपनी इस सुनाई से संतुष्ट है खुश है खुश है ठीक है ठीक है ओक है अब कुमारची दुरबीन से आपका ये ओपरेशन संपन हो गया है हम देख सकते हैं कान के छित्र पर जैल फोम ये सेमेंट रखा है जो समय के साथ एक से इन और में में कुल जाएगा कान का पिछला हिससा एक बड़ दिखाती जिए कान के पिछले हिस्से पर हम देख सकते हैं यहां नहीं है यह पूरव में अनित्र में और घूट हुए है उसका स्कारमार्क देख सकते हैं मोहन जी कोपरेशन से प्रकरिया से पून रूप से संतुष्ठ है अच्छा है ठीक है आप देश के उन युवाओं को क्या संदेश दिना चाहेंगे जो इस प्रकार की तकलीफ हैं जैसे कान का बहना सुनने में कमी से परेशान है आपने केंदर पर इतना विश्वास रखा और आपने समुच इतलाब लिया जै हिंट